प्रेमर्केट अनलाइसिस पे आप सभी का स्वागा थे, आज है 14th of February 2024, Wednesday and I am your host Ashish कल के दिन में US CPI data के लिए बार्केट पोरका पुरा इर्तेजार कर रहा था और इंडियन टामिक्स शाम को US CPI data है, which was higher than the market expectations, जिसकी कर एगें, पिक्चर पलेट गया, पिक्चर पलेट गया का मतलब क्या है, कि डॉलर इंडेक्स जो है, वह आपका 104, 10, 30 के बीच में, तीन-चार दिन से घुम रहा था, और US CPI data के बाद ये ऊपर के तरफ चला गया, पट इट वस नौट इस सर्प्राइस, बिक्चले चार पाच, छे दिनों से, बैसे के लिए, मंडिय अग्वर्स, हमारा ये था कि यहां पे एक स्विंग बनाएगा, ये जो आपका स्विंग बनाया हुआ है, क्कोंसा स्विंग बना के निचे आया, ये अगर स्विंग को तोरेगा, इन सचे किस, डलार इंडेक्स is expected to move हाया, ये जो पीचर है, ये चोटा से द्रॉ किया हुआ हुआ है, वो हाया, इन सचे किस, means there are possibilities के डलार इंडेक्स is moving towards 106, and कल US CPI data के बाद वही स्विंग हाय को तोर के उप आले दिनों में, डलार इंडेक्स का प्रोब पॉसिबिलीटी क्या है, इस है इडिंग वर्स, ये ही हमारा कल्कुलेशन लस्ट मंडे से चल रहा था, और नीचे आना था तो आपका इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट के नीचे स्ट्रॉंग क्लोज देना था जो हुआ ही नहीं, GBP dollar, GBP dollar भी क्या था, यहां पर एक trend line resistance था, इस trend line resistance के उपर एक strong close देना था, in such a case GBP dollar will head towards 1.2 inch, और अगर fail through, in such a case, re-test of the recent swing low, which is nothing but 1.2 by 1.2 by 1.3, so, अभी ये थोड़ा सा नीचे के था, तरफ आने के लिए, higher possibilities है, GBP INR, similarly, यहां पर हमी एक strong green candle का closing चाहिए था, which मैं take GBP INR towards 106, अगर fail to do that one, in such a case, it is coming down, means swing low के तरफ आने का higher possibilities है, जो under info, so, अभी ऐसा लगे रहा है, कि ये either sideways करेगा, या नीचे के तरफ आ जाएगा, तो नों में से एक, euro dollar, same analysis था, यहां पर एक resistance था, इसके उपर अगर strong green color के close देते हैं, तो euro dollar is heading towards 1.09, अगर fail to break, then retest of the recent swing low, अभी ये retest के बाद नीचे के तरफ भी आ चुका है, तो अभी हमारा जो immediate support level है, वो है आपका वाट 067080, इधर आने देते हैं, उसके बाद फिर हम recalculate करेंगे, यहां पर जाना था, इसको अगर उपर जाना था, तूर्स 91, 25 and 92, 50, in such a case, यहां पर strong positive candle का closing चाहिए था जो हुआ नीचे के तरफ, यह swing लोग को test करके नीचे के further नीचे close दिया हुआ, हमारा जो immediate support level है 89, 89.10 का उसके नीचे close दिया हुआ है, so what next, what next मैं, sell up, sell upticks, yes, sell upticks for a target towards 88,05, dollar yen, dollar yen में बहुती तगर अब मूव दिया हुआ, immediately जो resistance था, 149.50 से 149.75 का उसको तोर के भोर के उपर के तरफ, so means all and currently it is at 150.60, after trading height of 150.80, you happy, a few stop losses, so yeah, what next, what next can be a B EJU 152, 151 75, say 152.00, that is the next immediate major resistance, so yeah, for time being, हमें थोना साथ, buy dips and later, if dollar index is a dollar yen is moving towards 150, 157, 152 के तो वहापे हमें सहलीं का opportunities तुनना है, यहन आयनर, यहन आयनर यह सपोर्ट लेवल जो हमारा पहले ड्रॉ किया हुआ था, 55 का वहीं पर आके, list कर रहें हैं, अभी what next, what next का अगर हम देखेंगे, तो काफी quicknesses है, जब तक step का double top breakout नहीं करते हैं, double top पो बोले ते double swing highs, not double, double top का definition अलग है, so double swing highs को नहीं तोड़ते हैं, तब तक buying के लिए हमें इंतिजार करना है, यहां पर थोरा सा हमें consolidations का possibilities यहां पर यानि 55 के आस पास थोरा सा consolidation का expectations, dollar candy, dollar candy यह जो हमारा zone था, नीचे के तरफ 1350 और उपर के तरफ 135 यह zones के जस्ट हायर एंड पर आके, अभी रेस्ट के कल अच्छा का साइक आप मूद दिया, अभी हमें देखना है क्या यह 135.50 का जो 135.50 से 130, means 1.3550 से 1.3580 का 0 resistance level है, आज क्या follow through मिलता है, that we need to see, Aussie dollar में और फर्दत अपका इसका, देमीज प्राइसेक्शन में काफी डेमीज देखा गया, तो यहां पर मिंस डेईली तैम फेंपे काफी विकनेस हैं, विक्ली में इस अप्रिशिंस 40, RSA 40, यहां पर फॉर सा मेंस लॉर लेवल पर फोर सा मेंस, हमें बेस आउट हो रहा है क्या वो हमें देखना होरे है, इसके लिए क्या होगा, इसके लिए रूपी में प्रेशर आएंगे, नेक्स्ट इस ब्रेंट कूट फूचर, ब्रेंट कूट फूचर कल एक हाई मारा था 83.31, चरेंटली 83.82, तो यहां पर आप अगर देखोगे आपका एक रिजिस्टेंस जो था 80 150, 8170 उसको एक बर तोरा सा पहले बाद तोरके नेक्स्ट जो रिजिस्टेंस था 8450, 8450 का वहाँ पर रिजिस्टेंस लेके फिर नीचे के तरफ, सेल अफ देखा के, सब्सेकेंटली एगें, वन्स अगें इस त्राइंट टेस्ट, 8450, 8470, इस जोन पे हमें देखना है कैसे प्राइस बिहेव करते हैं, क्या यहां पे इस बार तोर के उपर के तरफ जाते हैं, इस बार वह दोबार सेल अफ होते हैं, इस जो 8450, 8475 का जोन में अगर आते हैं, तो हमें प्राइस को मॉनिटर करना है, युस चैने ट्रेजरी युस टेने ट्रेजरी का जो रिजिस्टेंस लेवल था, 4.1 उसको तोर के फोर के एक डम उपर के तरब बराबर चाल गया है अभी यह हमारा जो रिजिस्टेंस लेवल तर नेक्स्ट वो 4.25 से 4.29 उसको भी तूपर चला गया है तो करेंटली इस 4.32 बिंग दैस्ट वाट नेक्स्ट में हम इसको जाना उपर नहीं देख रहे हैं इसका में रिजन आरे साई वीकली आरे साई नाव एट 54.7 तो 60 के तरफ जाने के बाद देर आर हायर पॉसिबिलिटीज के यह मेंस रिजिस्टंस लेस उसके कारण हम यहां पर एक यह एफिबरी ट्रिस्मेंट डालने का प्रायास करेंगे तो विच सेज तो फिस्ट रिस्टंस इस एक्स्टेट तो 4.40 और सेकंड रिजिस्टंस इस गोई तो रिजिस्टंस हमारे पस 4.40 पॉर जेरो यह न्य के लिफाल रेसंट इसके ल Конक्रांट deste विफाल को फिफावल जिस्टंस इसके समेंट्रस बढावल जलते सेक्सिटंस करेंग। लदा फिस्टंस बढावले धुडिस्टंस बवले झालते सेक्शतेस्त। इसक्स्यरत Express! तो अभी हमें देखना है कि यह दो जो दो एडिया 4.40 पहला वाला है यहां पे जो रहा था बैसिकली अगर काफी टाइम से हमारे जानलिस था यहां पे क्या था कि यह वीक्ली बिसिस पे काफी कॉंसुलीड इसको ब्रीक आउट करना है आजर से आजर देलोर साइट और अंधायर साथ हमारा मन यह चाह रहा था कि निचे के तरफ जाहें लेकिन यह रादर ऊपर के तरफ चला गया है करेंटर 4.65 इस एरिया पे प्राइस के से बिहेव करते हैं उसको हमें मोनीटर करना है डालर रुपी डालर भी अभी है आपका 83.0809 अभी हम देखेंगे के यहां पे एक हमारा तरेंड लाइन रिस्टन्स हैं रिंड रिस्संस इस रेंड रिस्टन्स टो तोर के यह सिरो एड कर안ती कैसे से सिं़क होने क्योंकि बेक टु बहु ड़ॉलर इंडिप सक्राइग न जैसे यह 7.25 और 7.29 के तरफ पहुंच जाएगा डॉलार रूपी में अच्छा का प्रेशर का एक्सक्राइशन से तरफ लेकिन यहां पे mighty hand ka role both on the lower side as well as on the higher means carefully would your views observe the hair rather than blindly initiative so currency free market analysis a vehicle is not a shakata hoi a presentation up so we go a challenge of the hips like you thank you and have a great day bye bye